विश्व चैंपियन बनकर पीवी सिंधू ने रचा इतिहास, अपनी मां को दिया Birthday Gift.
इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और सबसे पहले वीडियो पाने के लिए घंटी भी बजाएं।
इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और सबसे पहले वीडियो पाने के लिए घंटी भी बजाएं। एक मां का जन्मदिन था और जन्मदिन के इस मौके पर एक बेटी ने गिफ्ट किया अपनी मां को Gold Medal. और ये Gold Medal भी किसी साधारण प्रतियोगिता का नहीं था, बल्कि विश्व चैंपियनशिप का था। जी हां, हम बात कर रहे हैं अब विश्व चैंपियन बन चुकी पीवी सिंधू की। बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधू ने विश्व चैंपियन बनकर इतिहास रच दिया है। फाइनल में ओकुहारा को हराकर Gold Medal का गिफ्ट उन्होंने अपनी मां को उनके जन्मदिन के मौके पर प्रेजेंट किया, यानी तोहफे के रूप में दिया। दरअसल पीवी सिंधू ने विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल का स्वर्ण पदक जीतकर रविवार को भारतीय खेलों में नया इतिहास रच दिया। जापान की अपनी चिर प्रतिद्वंदी नोजोमी ओकुहारा को एक तरफा मुकाबले में हराकर स्वर्ण पदक जीतने वाली सिंधु यह उपलब्धि हासिल करने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं। ओलंपिक रजत पदक विजेता सिंधु ने 38 मिनट तक चले फाइनल में इक्कीस सात, इक्कीस सात से जीत दर्ज की। सिंधु ने इसके साथ ही दो साल पहले इस टूर्नामेंट के फाइनल में ओकुहारा से मिली हार का बदला भी ले लिया। ओकुहारा ने 2017 में उन्हें 110 मिनट तक चले फाइनल में हराया था। इस मैच को बैडमिंटन इतिहास के सबसे रोमांचक मुकाबलों में से एक माना जाता है। विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीतने के बाद पीवी सिंधू ने कहा कि पिछली बार मैं फाइनल में हार गई थी, उससे पहले वाले फाइनल में भी हार गई थी। ऐसे में इस बार जीत दर्ज करना मेरे लिए काफ़ी ज़रूरी था। मैं हौसला अफजाई के लिए यहाँ के दर्शकों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। मैंने इसे अपने देश के लिए खिताब जीता है और मुझे भारतीय होने पर गर्व है। उन्होंने कहा, मेरे कोच गोपी सर और किम के साथ सहयोगी सदस्यों का आभार। मैं इस जीत को अपनी मां के नाम करूंगी। आज उनका जन्मदिन है।
सिंधु इससे पहले 2017 और 2018 के फाइनल में ओकुहारा और स्पेन की कैरोलिन मारिन से हार गई थी, जिससे उन्हें रजत पदक से संतोष करना पड़ा था। उन्होंने इससे पहले 2013 और 2014 में कांस्य पदक जीता था। विश्व चैंपियनशिप में सिंधु का यह पांचवां पदक है। पदकों की संख्या के मामले में सिंधु ने चीन की पूर्व ओलंपिक चैंपियन झांग निंग की रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। सिंधु के स्वर्ण और प्रणीत के कांस्य पदक के साथ भारतीय खिलाड़ियों ने इस प्रतिष्ठित टूर्नामेंट में पिछले छह साल से कम से कम एक पदक जीतने का सिलसिला भी जारी रखा। तो हमारी तरफ से भी बहुत बहुत बधाई पीवी सिंधू World Champion बनने की।